लोगों की गलतफहमी है।
आप चाहती थी डे वन से आप तैयार थी उसके लिए, तो आपको भी विश्वास नहीं था मुंबई पुलिस पर एक तरह से फिर?
जी, मेरे बिल्कुल, मेरे पेटिशन में नहीं, ऐसा नहीं था। मुझे जानना था कि उस आखिरी हफ्ते में क्या हुआ और अगर इंडिया की एपेक्स इंस्टीट्यूशन आके इसको इन्वेस्टिगेट कर ले तो ये सारी सच बाहर आ जाएंगे। क्योंकि लोगों, मुझे विश्वास है मुंबई पुलिस में, मुझे विश्वास है ईडी में, मुझे विश्वास है cbi में, लेकिन लोग नहीं मानते और मैं कल्प्रिट बनती जा रही हूं, लोग मुझे बोलते जा रहे हैं। जब तक ये सारे के सारे मुझे आके सच नहीं बताएंगे या लोगों को आके सच नहीं बताएंगे तो लोग कैसे मानेंगे? ऑन द 9th sushant का मुझे last message आया था, how are you my bebu, क्योंकि वो जानता था मेरी तबीयत ठीक नहीं है। Uh, लेकिन 8 दोपहर को मैं घर आई थी और 9th uh, दोपहर तक उनका कोई मैसेज या कॉल नहीं आया था। इसलिए 9th को जब उन्होंने ये वाला मैसेज भेजा, how are you my bebu, मैं काफी सैड थी। आई वाज वेरी हर्ट कि ना तुमने मुझे फोन किया, तुमने एक मैसेज भेजा है, सिर्फ ये जानते हुए कि मैं कितनी एंक्शियस हूँ और मैं कितनी बीमार हूँ। uh, तो uh, उन्हें मैंने ब्लॉक कर दिया 9th को, uh, क्योंकि मुझे लगा कि he doesn't want me any more, और उनके और उनके बहन के बीच में I didn't want to come, I didn't want to interfere, और वो काफी I blocked him on the 9th.
You blocked him on the 9th
Ji.
and your parents supported this decision who were very close to Sushant.
My My parents were unaware of this. Uh, he was on our family group. He still is on our family group. So he was obviously not blocked there. Uh, he was still in touch with my brother uh, after I blocked him on the 9th. Uh, 10 तारीख को uh, उनने, उन्होंने मेरे ब्रदर को एक मैसेज भेजा है। uh, वो भी मैसेज है मेरे पास कि भाई हाउ इज रिया। तो मेरे भाई ने बोला कि how is Rhea, let me know when she is better. मेरे भाई ने बोला ओके भाई, you take care, take care भाई, ओके भाई, इतना ही हुआ। उसने कभी ये जिक्र नहीं किया कि Rhea I need you, come back. अगर वो ऐसा बोलता तो मैं सब कुछ छोड़ के चली जाती। I don't even, that day was,
Sunday था।
um, I obviously broke down and तब से लेके आज तक it's, it's not like I have accepted it. I have had no time to grieve, जो कि एक बेसिक ह्यूमन राइट होता है, वो मेरे लिए एक ऐसी लग्जरी है uh, जो मैं चाहकर भी नहीं पा सकती।
आपको क्या लगता है सुसाइड था या फाउल प्ले था?
मैं जानना चाहती हूँ, आपकी तरह और सबकी तरह मैं खुद जानना चाहती हूँ कि क्या हुआ। अगर सुसाइड था तो क्या हुआ 8 से 13 या 14 के बीच में? उनकी बहन मीतू जी वहां थी, वो क्यों नहीं आगे आके बताती कि क्या हुआ?
आठ से लेकर चौदह तक ऐसा क्या हुआ कि उसे सुसाइड करने की जरूरत पड़ी, या फिर जो दूसरा केस है कि कुछ और हुआ होगा, पर क्या हुआ मैं खुद जानना चाहती हूँ, ऐसा क्या हुआ।
अगर आपको सुसाइड लगता है तो सुसाइड की क्या वजह हो सकती है?
मैं नहीं जानती honestly. I I I find it very hard to accept, क्योंकि since he was suffering from depression हमारी अक्सर बात होती थी कि तुम कभी ऐसा कुछ तो नहीं करोगे, और वो मुझे कहता था कि मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा, ये मैं नहीं करूंगा।